नमस्कार, वेलकम टू StudyIQ। मैं हूं Prashant Dhawan. India's legend Ratan Tata has passed away. देखिए, आज के समय हर एक इंडियन दुखी है, क्योंकि देखो यहाँ पे आपको समझना होगा, हमें एक बार को पता था कि एक ना एक दिन ये दुर्भाग्यपूर्ण दिन देखना होगा, मगर हम सब में से कोई तैयार नहीं था। हम सब लोगों ने सारी उम्र रतन टाटा को देखा है, देखा है कि किस तरीके से इन्होंने इंडियन इंडस्ट्री को लीड किया है, भारत की इंडस्ट्री में, ओवरऑल इंडस्ट्री में इतना कंट्रीब्यूशन दिया है। हम सब लोगों ने इनसे प्रेरणा ली है, मगर अब ये जा चुके हैं। और इनके बारे में आज के समय क्या-क्या कहा जा रहा है, इंडिया ने देश की चमक खो दी है, इंडिया के टाइटन ये जा चुके हैं, रतन टाटा कोहिनूर थे भारत के। भारत आज के समय अपने कोहिनूर को अलविदा कह रहा है। ऐसी बातें देखिए, मैं आपको बता दूं, बहुत कम लोगों के बारे में कही जाती है। Ratan Tata was the man with no haters. और रतन टाटा का जो जीवन है, ये मैं आपको बता दूं, आने वाले कई दशकों तक, परहैप्स कई सदियों तक, बहुत सारे इंडियन इंडस्ट्रियलिस्ट और इवन मैं कहूंगा बाकी इंडियंस जो अलग फॉर्म्स ऑफ लाइफ में हैं, सबको प्रेरित करता रहेगा। और आप एक बात नोट करिएगा, आज से कुछ दिन पहले ही ये रिपोर्ट्स आ रही थी कि रतन टाटा की तबीयत खराब है, मुंबई का जो ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल है वहां पे ये एडमिट है। नाउ जैसे ही ये रिपोर्ट आई ना कि इनकी तबीयत खराब है, कुछ यहाँ पे हो ना जाए, रतन टाटा ने एक ट्वीट करी कि मेरे बारे में आप चिंता मत करिए। और literally as a humble human being जो नहीं चाहता था कि उनके बारे में सोचकर कोई चिंता करे, इन्होंने ये कहा कि thank you for thinking of me, there is no cause of concern, आप लोग चिंता मत करिए। नाउ ये इनकी आखिरी ट्वीट थी, क्योंकि दो दिन बाद ही अचानक से बिकॉज ऑफ ओल्ड एज इनकी तबीयत बहुत ज़्यादा खराब हो गई और मुंबई के ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल में इनकी डेथ हो जाती है। और रतन टाटा साहब का जो ये 86 इयर्स का जीवन था ना, इसमें इन्होंने इतना कुछ अकॉम्प्लिश किया, इतना कुछ देखा है कि आज के समय जो भी इनके बारे में लिख रहा है, जो भी ट्रिब्यूट्स इनके बारे में लिख रहा है, वो इनकी जर्नी को भी मेंशन कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल, देश के प्रधानमंत्री ने इनके बारे में जब ये ट्वीट लिखी, उन्होंने ये कहा कि Shri Ratan Tata ji was a visionary business leader, a compassionate soul. देखिए, ये इनके बारे में सब लोग कह रहे हैं। Business leader obviously he was one of a kind. मतलब आप अगर एक बार को मैं आपसे एक सवाल पूछूं ना, भारत का मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड 2024 में क्या था, तो आपको पता है सही आंसर क्या है? सही आंसर यहां पे है टाटा। और पिछले कई सालों से लगातार आप अगर देखो तो जब भी रिपोर्ट्स पब्लिश होती है, जब भी रिसर्च होती है कि इंडिया में देखिए ब्रांड्स की कमी नहीं है, रिलायंस, महिंद्रा, बहुत सारे ब्रांड्स हैं इंडिया में, इन्फोसिस है, मेजर ग्रुप्स आज के समय खड़े हो चुके हैं, मगर इंडिया के मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड की अगर हम बात करें तो वो आज भी टाटा है। और इस ब्रांड को बनाने में मैं कहूंगा दो लोगों का क्रिटिकल रोल रहा है। एक तो जमशेदजी टाटा, जिन्होंने टाटा ग्रुप को फाउंड किया था, और उनके पोते रतन टाटा। इन दोनों का मैं कहूंगा सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है in making Tata India's most valuable brand. और इंडियाज मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड ये लोग ऐसे ही नहीं बने। आप अगर कोई भी सेक्टर देख लीजिए, वहां पे आपको Tata state of the art services provide करता हुआ दिखेगा। डिफेंस में आप देख लीजिए टाटा एडवांस सिस्टम आपको मिलेगा। ग्लोबल ट्रेडिंग में टाटा इंटरनेशनल ग्रुप है। आईटी में टीसीएस, इंडिया की लीडिंग आईटी कंपनी। उसके अलावा टाटा स्टील, वोल्टास, कई ब्रांड्स हैं, लोगों को पता भी नहीं है कि ये एक्चुअली टाटा ग्रुप के अंडर आते हैं। कई इंटरनेशनल ब्रांड्स हैं, जैगुआर, उसके अलावा Trent, Tata Capital, Air India, Vistara, Tata Communications, एक ह्यूमंगस ग्रुप है। और हर जगह आप देखोगे टाटा ग्रुप ने state of the art service deliver करी है। और इसके पीछे देखिए क्रिटिकल रोल मैं यहां पर इसलिए कहूंगा दो लोगों का है। जमशेदजी टाटा जो पहले चेयरमैन थे टाटा ग्रुप के, इन्होंने 1868 से लेकर 1904 तक टाटा ग्रुप को लीड किया था। और फिर यहां पे आप देखेंगे रतन टाटा, इन्होंने 1991 से लेकर 2012 तक टाटा ग्रुप को लीड किया था। बीच में जब साइरस मिस्त्री की कंट्रोवर्सी हो गई थी, उसके बाद जब ये साइरस मिस्त्री पीछे हटे, तब वापस रतन टाटा ने एक साल के लिए फिर से टाटा ग्रुप को लीड किया था। यहां पर भी मैं कहूंगा इनका क्रिटिकल रोल था टाटा ग्रुप को सही दिशा में ले जाने में। और आप अगर टाटा ग्रुप की सारी 26 पब्लिकली लिस्टेड कंपनी, मैं प्राइवेट कंपनीज की बात नहीं कर रहा, जो इनकी पब्लिकली लिस्टेड कंपनीज हैं, सबका कंबाइंड मार्केट कैपिटलाइजेशन देखो तो अमाउंट आपको मिलेगा 365 बिलियन यूएस डॉलर्स। ये कई कंट्रीज की नॉमिनल जीडीपी से भी बहुत ज्यादा बड़ा अमाउंट है। अब यहां पे तो आपने देखा कि ये था इंपैक्ट रतन टाटा का एज एन इंडस्ट्रियलिस्ट। नाउ अब आप समझ सकते हैं कि कितनी बड़ी बात है कि एक तरफ तो आप इतने बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हो, आपने इतने बड़े ग्रुप को लीड किया हो, मगर तब भी जब आपका निधन होता है ना तो लोग लिखते हैं he was a compassionate soul. और ये लाइफ में मैं आपको बता दूं अकॉम्प्लिश कर पाना बहुत ही मुश्किल होता है कि आप एक बार को प्रोफेशनल लाइफ में इतना कुछ अचीव कर पाए, मगर तब भी जब लोग आपको याद रखें ना, लोग कहेंगे क्या हम्बल आदमी थे, क्या कंपैशनेट आदमी थे, he was an extraordinary human being. ये मोदी जी ने लिखा है। और मैं आपको बता दूं, मोदी जी बहुत रेयरली ऐसी लैंग्वेज यूज करते हैं किसी के निधन पर। He provided stable leadership to one of India's oldest and most prestigious business houses, जैसे मैंने आपको बताया। मगर तब भी जो लास्ट लाइंस हैं मोदी जी ने जो इनके बारे में लिखी है, ये है कि he endeared himself to several people thanks to his humility. ये सब लोग बोलेंगे humble human being, kindness, kind human being and unwavering commitment to making our society better. देखिए इसका रीजन मैं आपको बता देता हूं।
रतन टाटा ने अपने लाइफ टाइम में बिलियन डॉलर से भी ऊपर डोनेट कर दिए थे चैरिटी में। टोटल अगर मैं कहूं तो 9000 से लेकर 10,000 करोड़ रुपए इन्होंने डोनेट कर दिए। अपनी इनकम का ही ये 60 टू 70% डोनेट कर चुके हैं। उसके अलावा आप एक बार को सोच कर देखिए, जब टाटा ग्रुप सिर्फ 5 बिलियन डॉलर्स पे था ना, अंडर रतन टाटा ये 5 बिलियन डॉलर से 100 बिलियन डॉलर्स तक गया, मगर तब भी रतन टाटा ने जो अपनी ह्यूमिलिटी है ये कभी नहीं खोई। और आज भी गूगल के जो सीईओ है सुंदर पिचाई, जब रतन टाटा के बारे में लिखते हैं वो ये कहते हैं कि मेरी आखिरी मीटिंग हुई थी रतन टाटा से एट गूगल, हमने बातचीत करी थी अबाउट हिज विजन, और इनके बारे में एक लाइन यहां पर नोट करना, he deeply cared about making India better. Even though मैं ये कहूंगा as an industrialist he was phenomenal. आपके सामने है इनके रिजल्ट्स। टाटा ग्रुप में शायद ही आपको कोई ऐसा चेयरमैन मिलेगा जिनका इंपैक्ट इतना बड़ा रहा हो कि 5 बिलियन से लेकर सीधा 100 बिलियन तक ले जाए एक ग्रुप को। But at the same time यहाँ पे आपको ये भी देखना होगा, कभी भी इनमें एरोगेंस नहीं आई, इनमें ये नहीं आया कि अब तो मैंने इतना बड़ा काम कर दिया, अब 100 बिलियन तक पहुंचा दिया ग्रुप को, मैं तो बंगले में रहूंगा, महल में रहूंगा, कुछ भी नहीं। रतन टाटा जिस घर में रहते थे ना, उसकी वैल्यू बताया जाता है 175 करोड़ के आसपास की थी। ना मैं आपको ये बता दूं, जो इनका कंट्रीब्यूशन रहा है टाटा ग्रुप में, जो इनकी खुद की नेटवर्थ थी, ये आराम से ये भी चाहते ना तो मल्टी मिलियन, कई आप कह लीजिए हजार दो हजार करोड़ का कोई आलीशान घर बनाकर ये रह सकते थे। मगर he was a humble man. आपने कभी देखा नहीं होगा कि कोई बहुत बड़ी पार्टी कर रहे हैं या कुछ you know बहुत बड़े सेलिब्रिटीज के साथ हैं। बहुत ह्यूमिलिटी के साथ इन्होंने अपना जीवन बिताया है और इसलिए आज के समय एवरी Indian is remembering him. और जब मैं कहता हूं एवरी इंडियन तो I literally mean every Indian. President of India से लेकर defence minister, leader of opposition, हर कोई आज के समय स्टेट के जो चीफ मिनिस्टर्स हैं वेरियस, सब लोग आज के समय यही कह रहे हैं कि his demise will be an irreparable loss for Indian business world and society. और आप अगर रतन टाटा की पर्सनल लाइफ भी देखो ना, तो बहुत ज्यादा ऑनेस्ट इंसान थे। जो ये ओपनली अपने इमोशंस एक्सप्रेस कर पाते थे ना, उससे भी साफ लगता था कि कहीं पे भी ना इनमें घमंड नहीं है कि दुनिया के सामने मुझे मुखौटा पहनना है कि नहीं मैं तो रतन टाटा हूं, I have to be this way. जब इनसे पूछा गया कि आपकी शादी नहीं हुई, do you feel lonely, इन्होंने ओपनली बोला कि हाँ, there are many times I feel lonely. काफी बार अकेलापन मैंने महसूस किया कि मेरी वाइफ नहीं है, मेरी फैमिली नहीं है। ये चाहते थे इनको जो फ्रीडम इनको मिली लाइफ में, इन्होंने उसको भी इंजॉय किया है कि इनके पास ये फ्रीडम है कि इनको किसी की चिंता नहीं करनी पड़ती, एक फैमिली की चिंता नहीं करनी पड़ती। But at the same time Uh, he did feel a little lonely. और इनकी स्टोरी जो है ये भी कमाल की है। 1962 इंडिया चाइना वॉर की वजह से इनकी शादी होते होते रह गई जब ये यूएस में पढ़ रहे थे। उस वक्त ही फेल इन लव, एक अमेरिकन महिला थी, उनसे इनकी शादी होने ही वाली थी, मगर अचानक से जब इंडिया चाइना वॉर आ जाती है तो यूएस में आप समझ लीजिए रिपोर्टिंग ऐसे हो रही थी कि बस चाइना आक्रमण कर देगा इंडिया पे, इंडिया को कब्जा लेगा, कुछ बहुत ही बड़ा इवेंट हो रहा है। और उस महिला के परिवार ने यह डिसाइड किया कि नहीं, हमारे लिए सही नहीं होगा कि हमारी बेटी इंडिया जाए, अभी तो वॉर भी चल रही है वहां पर। और इसी वजह से रतन टाटा की उस वक्त मैरिज हो नहीं पाई and eventually he never married. मगर आज के समय पूरा भारत इनको याद कर रहा है as our own family member. Ratan Tata ने बिल्कुल शादी नहीं करी, इनके बच्चे नहीं थे, मगर कई लोग हैं भारत में जो इन्हें एज ए फादर फिगर देखते होंगे, इनसे इंस्पिरेशन लेते होंगे एंड ये इंस्पायर करते रहेंगे इंडियन इंडस्ट्री को for a very very long time. The legend of India Ratan Tata, there will never be another one like him.
कल रात साढ़े ग्यारह बजे के पास जो है ना मुझे पता चला कि रतन टाटा सर जो है वो इस दुनिया में नहीं रहे और लिटरली देखकर मैं एकदम शॉक्ड हो गया क्योंकि मुझे नहीं मालूम था उससे पहले कि उनकी तबीयत जो है वो सही नहीं है। हाँ, ये मुझे मालूम था कि भाई उनकी एज जो है वो लगभग 90 के आसपास है, लेकिन वो इतने बीमार हैं ये मुझे नहीं था मालूम।
अ, मुझे भी कल news ही मैंने देखी थी लाइक सोशल मीडिया पर। अ, उस टाइम पर वो आईसीयू में थे, मतलब काफ़ी क्रिटिकल कंडीशन थी, लेकिन इस तरह की कोई news नहीं आई थी। बट जब सुबह उठकर इन चीज़ों का पता चला तो बहुत अफसोस हुआ, क्योंकि मैं ये बात बोलूँगी कि जो उनका नाम है वो वाकई में उसी तरह के इंसान है। लाइक, अगर हम उनकी लाइफ जर्नी के बारे में बात करें तो उन्होंने जिस तरह से कंट्रीब्यूशन की है, मुझे लगता है कि कुछ भी शब्द उनके लिए इस्तेमाल करना बहुत छोटे होंगे, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने लोगों की भलाई के लिए, इंसानियत के लिए काम किया है।
हम्म।
अगर मुझे लगता है कि हम में से कोई एक भी ऐसा निकल आए तो हम हमारा।
He was a very nice guy, great person, person. मैं तो यही सोच रही हूँ कि लुक्स में भी हैंडसम, मतलब अंदर से भी हैंडसम और बाहर से भी हैंडसम। और देश के लिए जब भी कितनी भी news देखी है, जब जरूरत पड़ी है जी टाटा बनाएगा, जब ये चाहिए तो टाटा बनाएगा।
बिल्कुल।
और इतना सुना है कि भैया इतनी डोनेशंस और इतना कुछ करते थे, नहीं तो he would have been number one richest.
या
Ambani की, अ, की जगह इन्होंने होना था रिचेस्ट।
बिल्कुल।
पर हाँ, हाँ, तो जब ऐसा इंसान जो है वो जाता है तो दुख तो होता ही है, क्योंकि आपको लगता है कि एक अच्छा इंसान गया है।
अगर सारा डोनेशन आप इनका काउंट कर लें तो हिल बी रिचेस्ट। बिल्कुल।
पर लाइफ इनकी इजी नहीं थी। एक्चुअल खुशी, फैमिली, बच्चे, ही did not see it.
देखिए हर चीज जैसे Covid हुआ था तो था कोविड में जो इंजेक्शंस कैरी करेंगे कि टाटा ने बनाया, जहां पर भी कोई प्रॉब्लम आती है टाटा बना रहा, which is अमेजिंग बात।
हम्म, हम्म। टाटा सॉल्व करेगा, Tata ये करेगा, वो कमाल का है। But wherever he is, he will be in a very good place.
बिल्कुल, नो डाउट।
जी जनाब, ये वाकई वाकई पूरा इंडिया इस वक्त शोक में होगा। सभी को इस चीज़ का एहसास है कि एक बहुत बड़ा लॉस, बहुत बड़ा लॉस, और इतना बड़ा लॉस कि जिसका रिप्लेसमेंट या जिस, जिसको भरपाई, जिसका नेमो बदल हो ही नहीं सकता। इनके दौर में, इनके एरा में, मतलब यूँ समझ लो कि फाइव बिलियन डॉलर से सौ बिलियन डॉलर तक की कंपनी की वैल्यू चली गई, और मज़ीद कितने और यूनिट खोले और कितने प्रोजेक्ट खोले, मतलब इन, इन, इन्होंने मज़ीद चीज़ों पे फोकस किया। एक मतलब, मतलब इनके बारे में तो इतनी, जैसे सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट डोनेशन कर देना अपनी ही वेल्थ में से, तो एक बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। इंसान कितना डोनेट करेगा, कितना करेगा। अच्छा, फिर इनकी फैमिली नहीं, अच्छा किसी, किसी लड़के को इन्होंने अडॉप्ट भी किया हुआ था, वो भी मतलब इनके साथ बेटा बन के रह रहा था, तो ऐसी भी कोई कहानी है। अच्छा, कहते हैं कि जैसे सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट डोनेशन।
होगी भाई। रतन टाटा भाई साहब, इसमें कोई दूसरी राय नहीं भाई, हमने भी उनकी वीडियो देखी हैं।
हाय हाय हाय,
हिंदुस्तान का बहुत बड़ा एहसासा थे, एसेट थे, और वो इस दुनिया में नहीं रहे।
गरीबों यतीमों का सहारा थे।
अब आने आगे पता नहीं उनकी कंपनियां या जो भी उनका एहसासे हैं ये वो किस, किस तरह चलेंगे, किस तरफ जाएंगे, लेकिन, लेकिन जो उन्होंने अपने छियासी साल का जो करियर था या जितनी उनकी उम्र थी, उन्होंने एक ना शानदार उम्र गुजारी है और इंसानियत की भलाई के लिए गुजारी है।
वो तो गवर्नमेंट ऑफ एज ए इंसान एक अच्छे अच्छे इंसान जिंदगी गुजार रहे
और उनका भाई साहब मैं कहता हूँ कि हिंदुस्तान की हिस्ट्री में ना वो सुनहरे लफ्जों से नाम याद रखा जाएगा, क्योंकि जो उनका कंट्रीब्यूशन है ना कंट्री के लिए वो बहुत ज्यादा है,
बिल्कुल बिल्कुल।
वो कभी भुलाया नहीं जा
नहीं भुलाया जा सकता।
ये जिन जिन जो फैमिलियां इसके मतलब जो कमाते थे इससे चल रही थी पूरे हिंदुस्तान में चल रही थी तारक साहब
कभी भुलाया नहीं जा सकता।
अभी भी चलेंगे, अभी बंद तो नहीं हो जाएगा।
चलेंगी, लेकिन एक उनका साथ जैसे वालिद का सहारा चला गया।
ऐसे।
हम्म
से अ, तुम सोच सकते हो जो क्या कहते हैं ना, मैंने सुना है, आज मैं news देख रहा था, मैंने सुना था जो इनका शायद से ताज होटल है इनका, है ना, ताज होटल है ना, जो स्ट्रीट डॉग्स होते हैं ना, जो मतलब डॉग्स इधर उधर घूम रहे होते हैं, तुम सोचो भाई ताज होटल के लिए कोई, हाँ, कोई भी बंदा जाने के लिए तरसता है, अमीर से अमीर।
हम्म हम्म, हाँ हाँ ताज होटल है। फाइव स्टार होटल है। हम्म
उन्होंने भाई स्ट्रीट डॉग्स के लिए ना वो ओपन रखा है कि उसको कोई भी अगर कुछ कहता है तो भाई उस पर जुर्माना अलग लगेगा और नौकरी से अलग जाएगा।
हम्म।
स्ट्रीट डॉग्स के लिए फ्री एंट्री थी वो।
हाँ मतलब इतना हम्बल पर्सन। अभी मैंने भी बीच में एक news सुनी थी कि हाँ हाँ मतलब इतना एनिमल लवर थे ना कि उनके मतलब डॉग्स थे जो बीमार हो गए थे और उस टाइम पर अ, इनको एक अ, काफी अच्छा मतलब रिवॉर्ड जैसे होता है कि अवार्ड मिल रहा
मैं तुम एक रहता है ना कि होटल भाई गंदा हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। एनिमल लवर, हाँ।
अवार्ड मिल।
हम्म हम्म।
था यू यूके के थ्रू शायद से, तो उधर बुलाया भी था रतन टाटा जी को, बट उस टाइम पे इनके जो डॉग्स थे वो बीमार हो गए थे और इन्होंने ना वो अवार्ड लेने से जाने के लिए मना कर दिया था कि भाई मैं नहीं आ सकता और क्योंकि मेरे।